Hi guys, welcome to Sarkar traders. आज का जो वीडियो है why P S U bank stock fall with private sector bank rise today. Okay, तो यहाँ पे दो लफ्ज है, P S U bank and private sector bank. क्या आपको P S U bank and private sector bank का डिफरेंस पता है? क्या आपका पीएसयू बैंक क्यों ज़्यादा रिटर्न देते हैं, पब्लिक सेक्टर बैंक क्यों उतनी ज़्यादा रिटर्न नहीं देते हैं, पीएसयू बैंक कैसे बनता है, पब्लिक सेक्टर बैंक कैसे बनता है, इन तमाम चीज़ों का अगर कंसेप्ट क्लियर नहीं है तो मैं अगला वीडियो इस सैटरडे संडे को इसी के टॉपिक के ऊपर लाऊंगा। चलिए गाइस, सिर्फ ये जान लेते हैं कि आज bank nifty में बड़ा मूव क्यों नहीं हुआ है। देखिए, आप अगर देखोगे तो H D F C bank and I C I C I bank दोनों बैंक का सिनेरियो क्या था आज, चलो जाके देखते हैं कि हमें मैक्सिमम क्या पता है कि H D F C bank and I C I C I bank दोनों बैंक देखो यहाँ पे है, दोनों बैंक अगर पॉजिटिव रहता है तो मार्केट में बहुत अच्छा पॉजिटिवनेस होना चाहिए, राइट। आप ये देखो S B I bank, Kotak bank, I C I C I bank, H D F C bank, ये सारे बैंक ने एक अच्छा परफॉर्मेंस किया है, बहुत ज़्यादा नहीं बट सब मिला के पॉजिटिव में था। बट आपको मैं अगर पीएसयू बैंक दिखाऊंगा, यहाँ पे देखिए इंडेक्स में आने के बाद ये हमारा पीएसयू बैंक का लिस्ट है। ओके, पीएसयू बैंक के अंदर जितनी बैंकिंग है, मैक्सिमम बैंक मैक्सिमम बैंक के अंदर क्या हुआ है, ये नेगेटिव परफॉर्मेंस किया है। ओके, आप देख रहे हैं कि पीएसयू बैंक का शेयर का प्राइस यहाँ पे काफ़ी कम होते हैं, तो इनका जो डिफरेंस है, इनका जो रिटर्न है, इनके ऊपर मैं ब्रॉड वीडियो जरूर बनाऊंगा। बट आज का दिन पे क्या हुआ है, इससे पहले ना पीएसयू बैंक बहुत अच्छा चल रहा था, बट क्या होता है पीएसयू बैंक चलने से bank nifty को इतनी ज़्यादा भगा नहीं पाता है, बट सपोर्ट करता है, राइट। और जो प्राइवेट बैंक है ये जब चलता है तो bank nifty को बहुत ज़्यादा भगाने में मदद करता है। इन दिनों में देखा गया था कि इससे पहले पीएसयू बैंक के अंदर एक रैली आया था और आज वो रैली स्टॉप हो चुका था, नेगेटिव में था। क्यों? एफ आई एस ने पीएसयू बैंक के ऊपर अच्छा खासा जबरदस्त बाइंग किया था पिछले कुछ मंथ में, कुछ वीक में, और आज उन्होंने थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग किया है। ओके, ये मेन रीजन था जिसके कारण हमने bank nifty के ऊपर आज बहुत बड़ा कोई मोमेंटम नहीं देख पाया था। तो सो गाइस, ऐसे ऐसे और डीपली नॉलेज पाने के लिए sarkar traders चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किए हैं और आप डेली का nifty वीडियो नहीं पाते हैं, आप अगर डेली स्टॉक का कॉल, ऑप्शन का कॉल पाना चाहते हैं और कुछ पेड सर्विस से भी बेहतरीन तरीके से, तो आप हमारा इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, अदरवाइज सर्च करके मत आइएगा, बहुत सारे फ्रॉड चैनल पर आप फंस जाओगे। आज के वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।